बढ़ती हुई महंगाई से निपटने के लिए सही निवेश करना बहुत आवश्यक है आज के इस दौर में क्रिप्टो कुरेंसी निवेश का एक ट्रेंडिंग मेथट बन चुका है इस तेजी से आगे बढ़ती डिजिटल दुनिया में करन्सी ने भी डिजिटल रूप ले लिया है क्रिप्टो कुरेंसी का नाम आपने बहुत बार सुना होगा और ये कैसे काम करती है इसके क्या फायदे होते हैं ऐसे बहुत से सवाल आपके मन में आई होंगे क्रिप्टो कुरेंसी एक डिजिटल कुरेंसी है जो सिर्फ वर्चुली एक्जिस्ट करती है यानि कि आम करेंसी की तरह हम इसे नोट या सिकों की तरह अपनी जेब में नहीं रख सकते हैं इसे digital wallet में रखा जाता है और इसकी transaction भी online ही की जाती है दोस्तों आप जानते ही होंगे कि हर देश के अपनी currency होती है और उस पर वहां की सरकार का अधिकार होता है याने के एक centralized system देश भर में currency के flow को manage करता है जैसे की भारत में Reserve Bank of India लेकिन cryptocurrency के साथ ऐसा नहीं है उस पर किसी भी सरकार, bank या किसी भी अन्य agency का कोई control नहीं है cryptocurrency के शुरवात 2009 में हुई थी और bitcoin दुनिया की पहली cryptocurrency के तौर पे सामने आया था जो आज भी सबसे जादा भरोसे मन माना जाता है इसकी popularity का अंदाजा आप इसकी कीमत से लगा सकते है आज एक bitcoin का दाम 35 लाग से भी जादा है इसी popularity के चलते बहुत सी companies ऐसी हैं जो bitcoin payment accept करने लगी है और आने वाले वक्त में माना जा रहा है कि ऐसी companies की संख्या में और इजाफा देखने को मिलेगा bitcoin के अलावा भी market में कई अन्य currencies मौझूद है Ethereum, Ripple, Tether, Litecoin, bitcoin जैसी ही कुछ popular cryptocurrencies हैं जिन में निवेश किया जा सकता है तो चलिए अब बात करते हैं cryptocurrency के फायदों की immediate international transaction याने के fiat currency के मुकाबले आप cryptocurrency से mintो में international transaction कर सकते हैं और साथी साथ इसमें transaction charges भी ना के बराबर होते हैं इसका दूसरा सबसे बड़ा advantage है कि इसमें सारी के सारी authority owner के पास होती है अगर मेरे पास bitcoin है तो उसकी सारी authority सारी power मेरे पास है मैं उसे peer to peer खरीद या बेच सकती हूँ किसी भी bank या authority की involvement ना होने के चलते ही सभी transaction पूरी तरह से confidential होती है और बहुत ही असानी से owner अपने smartphone और computer से कोई भी transaction कर सकता है बिना किसी bank की मदद लिए अब इतना कुछ जानने के बाद अगर आप भी cryptocurrency में invest करने की सोच रहे हैं तो ये जरूर याद रखें कि cryptocurrency में investment करने में काफी risk भी है इसलिए किसी भी coin में invest करने से पहले आप उसके बारे में अच्छे से research कर ले और उसके बाद उसकी performance देखने के बाद उसमें invest करें 2018 में bitcoin लगभग 65% नीचे गर गया था लेकिन अब 3 साल बाद उसकी कीमत आसमांच हो रही है आने वाले वक्त में भारत में cryptocurrency का क्या future होगा ये तो वक्त ही बताएगा लेकिन फिलहाल के लिए इसमें निवेश करके आप अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं टुआ हो रहा हो रहा कि तो